जय माता दी दोस्तों, आज आप सुनने जा रहे हैं जितिया व्रत की एक पौराणिक व्रत कथा को। बिना इस व्रत कथा को सुने जितिया व्रत को अधूरा माना जाता है। इस व्रत कथा को सुनने मात्र से भगवान जीमूतवाहन का आशीर्वाद मिलता है और संतान की आयु लंबी होती है और उन्हें कुशाग्र बुद्धि प्राप्त होती है। अब आप सुने जितिया व्रत की एक पौराणिक व्रत कथा को। नर्मदा नदी के पास कंचनबटी नाम का एक नगर था। वहां के राजा का नाम मलाई केतु था। नर्मदा नदी के पश्चिम में बालूहटा नाम की एक मरुभूमि थी, जिसमें एक बहुत ही विशाल पेड़ था। उस विशाल पेड़ के सबसे ऊपर वाले डाले पर एक चील रहा करती थी और उसी पेड़ के नीचे एक सियारन भी रहा करती थी। चील और सियारिन दोनों ही पक्की सहेलियां थीं। वे दोनों एक दूसरे से सारी बातें साझा किया करती थीं और हमेशा एक दूसरे से सुख दुख की बातें किया करती थीं। एक बार दोनों ने कुछ महिलाओं को जितिया का व्रत करते देखा। जब उन्हें जितिया व्रत की महत्ता के बारे में पता चला तो उन्होंने भी जितिया व्रत करने का संकल्प लिया। दोनों ने ही भगवान जीमूतवाहन की पूजा और व्रत करने का प्रण लिया। जिस दिन दोनों को व्रत रखना था, ठीक उसी दिन शहर के एक बड़े व्यापारी की मृत्यु हो गई और उसका दाह संस्कार उसी मरुस्थल पर हुआ। मुर्दा देखकर सियारन को भूख लगने लगी। वह खुद को रोक नहीं पाई और उसने अपना व्रत तोड़ दिया और भोजन ग्रहण कर लिया। परंतु चील ने खुद पर संयम रखा और पूरी श्रद्धा और नियम के साथ अपना व्रत पूरा किया। उसने पूरे दिन व्रत रखा और उपवास किया और अगले दिन व्रत का पारण किया। इस तरह से चील का व्रत पूरा हुआ, लेकिन सियारन का व्रत पूरा नहीं हो पाया और बीच में ही भंग हो गया। इसके बाद दोनों ने अगले जन्म में एक ही ब्राह्मण परिवार के घर में जन्म लिया। उसके पिता का नाम भास्कर था। चील बड़ी बहन बनी और सियारन छोटी बहन बनी। बड़ी बहन का नाम शीलावती रखा गया और उसकी शादी बुद्धिसेन के साथ हो गई। छोटी बहन का नाम कपूरावती रखा गया और उसकी शादी उस शहर के राजा मलाई केतु से हुई। चूंकि छोटी बहन की शादी राजा के साथ हुई थी, इसीलिए वह कपूरावती कंचनवटी नगर की रानी बन गई। धीरे धीरे कुछ और समय बीत गया और जल्द ही भगवान जीमूतवाहन के आशीर्वाद से बड़ी बहन शीलावती को सात पुत्र प्राप्त हुए। मगर उसकी छोटी बहन कपूरावती जो रानी बन गई थी, उसके बच्चे जन्म लेते ही खत्म हो जाते थे। कुछ सालों के बाद शीलावती के सातों पुत्र बड़े हो गए और राजा के दरबार में काम करने लगे। उन्हें देखकर कपूरावती के मन में ईर्ष्या और जलन की भावना उत्पन्न होने लग गई।
इसी ईर्ष्या की भावना में कपूरावती ने राजा से कहकर शीलावती के सातों बेटों के सर कटवा दिए। फिर उन सातों सिरों को साथ में बर्तन में डालकर ढक दिया और शीलावती के पास भिजवा दिया। अपनी जलन के मारे उसने अपनी बहन के ही बेटों के सर कटवा दिए और अपनी बहन के पास भिजवा दिए। उसे कोई पुत्र सुख प्राप्त नहीं हो रहा था, इसीलिए वह चाहती थी उसकी बहन भी पुत्र सुख से वंचित हो जाए। जब भगवान जीमूतवाहन ने यह सब देखा तो उन्होंने मिट्टी की सहायता से सातों भाइयों के सर बनाए और सभी सिरों को धड़ से जोड़कर उन पर अमृत छिड़क दिया, जिसके कारण वे सातों भाई फिर से जिंदा हो गए और अपने घर को लौट आए। रानी ने जो कटे सर भिजवाए थे वो भी फूल बन गए, जिसकी वजह से शीलावती को अपने बेटों के कटे हुए सर को देखने का दुख भी नहीं उठाना पड़ा। इधर कपूरावती जलन के मारे बेचैन हो रही थी। उसे लग रहा था कि अभी तक मेरी बहन के घर से कोई समाचार नहीं आया। वह बहुत ही व्याकुल हो रही थी। इस बात को जानने की वह कोशिश कर रही थी कि आखिर उसकी बड़ी बहन के घर में क्या चल रहा है। जब उसकी व्याकुलता उससे बर्दाश्त नहीं हुई तो वह अपने बड़ी बहन के घर चली गई। वहां उसने देखा कि उसके बहन के सातों पुत्र तो जीवित हैं। उन सबको जीवित देखकर वह आश्चर्य में पड़ गई और बेहोश हो गई। जब कपूरावती को होश आया तो उसने अपनी बड़ी बहन से सारी बात बताई और अपनी गलती पर पछताने लगी। उसने अपनी बहन से माफी मांगते हुए कहा, हे बहन, मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई। मुझे कोई पुत्र नहीं था, जिसकी वजह से मैं तुमसे जलन करने लगी और तुम्हारे बेटों के सर कटवाने का अपराध कर बैठी। जैसे ही उसने यह कहा, तभी भगवान जीमूतवाहन की कृपा से बड़ी बहन को पूर्व जन्म की सारी बातें याद आ गई। वह अपनी छोटी बहन को उसी पेड़ के नीचे ले गई और अपने पूर्व जन्म की सारी बातें कहते हुए उसे उसका पूर्व जन्म भी याद दिलाया। जैसे ही कपूरावती को अपने पूर्व जन्म की बातें याद आईं तो उसे यह भी याद आ गया कि उसने जितिया का व्रत किया तो था, लेकिन जितिया का व्रत उसका भंग हो गया था। इस बात को याद करके वह फिर से बेहोश हो गई और मर गई। जब राजा को इस बात की सूचना मिली तो उन्होंने उसी जगह पर पेड़ के नीचे कपूरावती का दाह संस्कार कर दिया। इसीलिए कहा जाता है कि जितिया का व्रत बहुत ही नियम और श्रद्धा के साथ करना चाहिए, तभी इस व्रत का फल मिलता है। जय हो जीमूतवाहन भगवान की जय।